मोटो के साइड बाय साइड REFRIGERATOR के अंदर क्या-क्या मोड्स दिए गए हैं और आपको उनको कैसे मोड्स को सिलेक्ट करना है और उनके अंदर क्या-क्या टेम्परेचर होता है वो इस वीडियो में हम देखेंगे। तो अभी मैं आपको दिखाऊँगा कि आपको कैसे मोड्स को सेट करना है। तो बेसिकली इसके अंदर दो मोड्स होते हैं। एक मोड्स होता है स्मार्ट मोड, दूसरा मोड होता है फास्ट फ्रीज मोड। तो स्मार्ट मोड में मैं आपको बता दूँ कि जो आपका आर कंपार्टमेंट का टेम्परेचर है वो प्लस में फाइव डिग्री पर सेट हो जाएगा और एफ कंपार्टमेंट का टेम्परेचर है वो माइनस में आपका एटीन डिग्री पर सेट हो जाएगा। आप इस मोड में कोई भी टेम्परेचर एडजस्ट नहीं कर सकते, ये प्रीसेट रहता है। बट इसके अंदर एक फीचर दिया गया है इस मोड के अंदर, ये स्मार्ट मोड है। तो जब भी आपका बाहर का वेदर का टेम्परेचर इंक्रीज होगा उसके अकॉर्डिंग जो भी इसके अंदर सामान रखा होगा उसको ये सेंस करेगा और अंदर का टेम्परेचर एडजस्ट करेगा ऑटोमेटिकली, जिससे कि आपका अंदर का सामान खराब ना हो। उसके बाद दूसरा मोड आता है सुपर फ्रीज मोड। उसमें आप देखेंगे कि जो आर कंपार्टमेंट है उसका टेम्परेचर आपका एडजस्ट कर सकते हैं, आर कंपार्टमेंट का टेम्परेचर आप, बट जो फास्ट फ्रीज मोड है उसमें फ्रीजर का टेम्परेचर आपका मैक्सिमम पर सेट हो जाएगा, जो फ्रीजर के अंदर मैक्सिमम टेम्परेचर होगा। तो मैं भी आपको उसको चेंज करके दिखाऊँगा क्योंकि इसमें दो ही मोड्स हैं। अभी सबसे पहले आपको ये अनलॉक बटन को थ्री सेकंड प्रेस करके रखना पड़ेगा। अभी जब आपने अनलॉक बटन को थ्री सेकंड प्रेस किया तो इसका जो है वो अनलॉक हो गया, अ, पैनल जो था। अभी आप फंक्शन सेलेक्ट करेंगे, फंक्शन को दबाएँगे, स्मार्ट मोड ब्लिंक करने लगेगा। आप देखेंगे स्मार्ट ब्लिंक कर रहा है, इसका मतलब वो स्मार्ट पर सेट कर सकते हैं। आपको फिर ओके बटन को दबाना है। अभी आपने ये ओके वाला बटन दबा दिया। अभी ओके वाला बटन दबाने के बाद आपका ये स्मार्ट मोड सिलेक्ट हो गया। अभी आप अगर टेम्परेचर, अ, जोन का बटन दबाएँगे, आप देखेंगे कि फ्रीजर का माइनस तेईस है, इस, वो सॉरी माइनस अट्ठारह है, उसको आप चेंज नहीं कर सकते। और फ्रिज कंपार्टमेंट का फाइव डिग्री है, उसको भी चेंज नहीं कर सकते। उसके बाद फंक्शन वाला बटन तो आप दबाएँगे दोबारा से, दो बार दबाना है आपको, फास्ट फ्रीज पर आ जाएगा। फिर आप ओके करेंगे तो अब ये फास्ट फ्रीज मोड पर आ गया। इसमें आप देखेंगे कि आप, अ, आर कंपार्टमेंट का टेम्परेचर आप, अ, एडजस्ट कर सकते हैं, आर कंपार्टमेंट का टेम्परेचर आप एडजस्ट कर सकते हैं। बट अब अगर आप सिलेक्ट करेंगे फ्रीजर जोन तो उस पर मैक्सिमम टेम्परेचर सेट होगा, उसको आप एडजस्ट नहीं कर सकते। ये इसके अंदर मोड्स दिए गए थे। Thank you.